नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग अध्ययन करेंगे विद्युत विभवांतर किसे कहते हैं या क्या होते हैं। तो विद्युत विभवांतर जो है यहाँ पर यह फिगर के माध्यम से अगर यह तो बहुत आसान तरीका है कि किसी धनावेश को, माना यह धनावेश है यानी धन आवेशित है, किसी धनावेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को विद्युत विभवांतर कहते हैं। यह कोई बिंदु है, इस बिंदु को हम ए मान लेते हैं और यह जो बिंदु है इस बिंदु को बी मान लेते हैं। तो अब परिभाषा कैसे बोलेंगे कि किसी धनावेश को, यह धन आवेशित कण है, इसे एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को विद्युत विभवांतर कहते हैं। अब इस परिभाषा अनुसार जो है आप लोग समझ लीजिएगा और इस तरीके से भी आप लोग बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं। अब विभवांतर, विद्युत विभवांतर बराबर होता है कार्य बटा आवेश, यानी कार्य बटा आवेश। अब इसका मात्रक जो है तो इसका मात्रक भी इसी में से आप लोग निकाल लीजिए, यानी कार्य का मात्रक जूल और आवेश का मात्रक कूलाम, यानी इसका मात्रक हुआ विद्युत विभवांतर का जूल प्रति कूलाम, या इसका एक और मात्रक होता है वह होता है वोल्ट। अब इसके जो हैं कुछ बड़े मात्रक और छोटे मात्रक, तो एक मिली वोल्ट में दस पर घात माइनस तीन वोल्ट होते हैं, एक माइक्रो वोल्ट में दस पर घात माइनस छः वोल्ट होते हैं, एक किलोवाट वोल्ट में दस पर घात तीन वोल्ट होते हैं, एक मेगावाट वोल्ट में दस पर घात छः वोल्ट होते हैं।